दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि आपके बालों के झड़ने को रोकेगा, बालों की लंबाई बढ़ेगी और साथ ही साथ नए बाल उगना भी स्टार्ट हो जाएंगे। बहुत ही आसान, बहुत ही बढ़िया हर्बल नुस्खा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ना कोई केमिकल है, ना कोई प्रिजर्वेटिव है, ना किसी तरह के कलर का इसमें ऐड किया हुआ है। हम यहाँ पे कुछ भी बाहर का यूज़ नहीं करने वाले हैं, कुछ भी बाहर का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। दोस्तों, ये 100% प्योर होम रेमेडी है जिसकी मदद से आप अपने बालों से जुड़े बहुत सारे समस्या का समाधान पा सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल हो तो एक लाइक तो करना बनता ही है, और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, इस हर्बल नुस्खे को बनाने के लिए हमें यहाँ पे एक हर्बल चीज़ की ज़रूरत है जो कि है फ्रेश एलोवेरा की लीफ। अगर आपके पास नहीं है तो मैं अभी आपको कहना चाहूँगी कि कोई नर्सरी से ले आइए एलोवेरा का एक पौधा और अपने घर में लगा लीजिए, क्योंकि ये जो एलोवेरा है ये ना सिर्फ अपने बालों के लिए बल्कि आपकी स्किन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ऐसे खरीदते खरीदते आप कितना यूज़ करेंगे, उससे अच्छा है किसी नर्सरी से आप ले आएँ और अपने घर में एक छोटी सी गमला में इसे लगा लें और जब आपकी मन हो आप इसका इस्तेमाल करें। क्योंकि आप मेडिसिन जितना घर में रखते हैं, जितना इम्पोर्टेंट है आपके लिए मेडिसिन रखना, उससे कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एलोवेरा भी रखना, क्योंकि हमारी स्किन के लिए, हमारी बालों के लिए एलोवेरा मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर आप अपनी स्किन केयर में एलोवेरा को नहीं ऐड किया हुआ है तो अभी से कर लीजिए, क्योंकि गर्मियों का मौसम है, ना ही ये गर्मी ना सर्दी, ये ऑल टाइम काम आता है। जब सब रेमेडी सब रेमेडी फेल हो जाते हैं, सारे नुस्खे फेल हो जाते हैं, तो एलोवेरा की जो ये रेमेडी है ये बहुत ही बढ़िया काम करता है। तो आपको क्या करनी है, एक एलोवेरा लेनी है, उसे अच्छी तरीके से धो लेनी है ताकि इसके जो येलो सब्सटेंस है वो निकल जाए, अच्छी तरीके से वॉश हो जाए। उसके बाद आपको क्या करनी है, इसके पील को, इसके छिलके को नहीं निकालनी है, बीच में से कट कर लेनी है और इसका छोटा छोटा टुकड़ा करके इसे काट लेनी है और एक बाउल में रख लेनी है, जैसे कि वीडियो में आप देख ही रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह। दोस्तों, ना ही सिर्फ हमारे बालों के लिए बल्कि हमारी स्किन के लिए भी एलोवेरा वरदान समान है। एलोवेरा 100% वाटर कंटेंट से बना हुआ होता है, यानी कि ये हमारे बालों में हाइड्रेशन देने का काम करता है, यानी कि हमारी बालों को नरिश करता है, सॉफ्ट बनाता है। जो बाल फ्रीजी हो गए होते हैं, रफ हो गए होते हैं, बहुत लोगों के बाल ऐसा मैंने देखा है बिल्कुल झाड़ू जैसे हो गए होते हैं, उनको ठीक करता है, आपकी बाल को स्ट्रेट कराने में मदद करता है। एक बात ज़रूर ध्यान रखना दोस्तों, जब तक आपकी बालों में मॉइस्चर नहीं रहेगा, आपकी बाल नरिश नहीं होंगे, तब तक आपके बाल स्ट्रेट नहीं बन पाएंगे। हम पार्लर जाके पहले क्या कराते हैं, स्मूथनिंग कराते हैं, उसके बाद बाकी ट्रीटमेंट कराते हैं ताकि हमारी बाल स्ट्रेट हो जाए। अगर आप नेचुरल तरीके का यूज़ करते करते आपकी बाल स्ट्रेट हो जाता है तो आपको पार्लर जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी।
इस रेमेडी को एक बार इस्तेमाल करके ज़रूर देखना दोस्तों, आपकी दिल खुश हो जाएगी। आप जो इतने महंगे महंगे चीज़ें यूज़ करते हैं, इतना पैसे बर्बाद करते हैं पार्लर जाके, आपको वो सब नहीं करना पड़ेगा। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, ना ही इसमें पैसे खर्च होने वाले हैं ना कुछ और होने वाला है। बस एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, मेरे कहने पे मत जाइए, एक बार खुद करके देखिए, इतना बढ़िया रिजल्ट देने वाला है ये, आप खुद खुश हो जाएंगे। तो हमें क्या करनी है, एक ब्लेंडर लेनी है और टुकड़े एलोवेरा को वहाँ पे डालकर पीस लेनी है। और आपको ध्यान रखनी है, यहाँ पे हमने कोई पानी वानी नहीं ऐड किया हुआ है। आप चाहें तो थोड़ा बहुत पानी का ऐड कर सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा पानी आपको यहाँ पे इस्तेमाल नहीं कर लेनी है। वैसे भी एलोवेरा के अंदर बहुत ज़्यादा पानी होता ही है और वो पानी हमारी बालों के लिए वरदान जैसा है। हमारी बालों को जड़ों से मजबूत बनाने के लिए, शाइनी बनाने के लिए, सिल्की बनाने के लिए ये एलोवेरा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों, पीस लेने के बाद इसका कलर कुछ इस तरीके में आएगा, जैसे ही वीडियो में आप देख ही सकते हैं। और इसका कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके का बनेगा अगर आप यहाँ पे पानी का ऐड नहीं करते हैं तो। तो दोस्तों, हमारा जो एलोवेरा का पाउडर है, पाउडर नहीं, इसको कहेंगे लिक्विड, ये बन के बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल हमें यहाँ पे ऐड कर लेनी है। एक चम्मच जितना मस्टर्ड ऑयल हमें यहाँ पे ऐड कर लेनी है। सरसों का तेल हमारे बालों में से ईचिंग को ठीक करता है। जिन लोगों के सिर में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, जिन्हें बहुत ज़्यादा खुजली होती है सिर में, सिर में से स्मेल आती है, वो लोग सरसों का तेल ज़रूर इसमें ऐड करिएगा। सरसों का तेल हमारे स्कैल्प के पीएच को कंट्रोल करके रखने में रखने का काम करता है और हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल करके मॉइस्चर प्रोवाइड करता है, जिससे हमारे बाल पहले से ज़्यादा कम टूटते हैं और पहले से ज़्यादा कम रफ होते हैं। मॉइस्चर नहीं होने की वजह से हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, जिसकी वजह से एक तो टूटते हैं, दूसरी बिल्कुल ख़राब दिखते हैं और तीसरी बिल्कुल ग्रो ही नहीं होता हमारी बाल। तो अगर आप इस तरीके से इसे इस्तेमाल करते हैं तो आपकी बाल पहले से ज़्यादा लंबे, घने होंगे, मजबूत होंगे, काले होंगे। फाइनली हम यहाँ पे ऐड करेंगे कोकोनट का ऑयल, जो कि है नारियल का तेल। नारियल का तेल आपको हाफ चम्मच जितना यहाँ पे मिक्स कर लेनी है, ऐड कर लेनी है और अच्छी तरीके से इन सबको मिला लेनी है। दोस्तों, आप इस मिक्सचर को फ्रिज में अगर रखना चाहें तो दो से तीन दिन रख सकते हैं, उससे ज़्यादा ये नहीं रहेगा। आपको भी पता है यहाँ पे नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है। मेरी मानिए तो इसे आज ही बनाइए, आज ही यूज़ करिए, इसे स्टोर करके रखने का ज़िद मत करिए, क्योंकि हम कोई भी चीज़ बनाते हैं तो इमीडिएट अगर यूज़ करते हैं तो उसका इफेक्ट कुछ और ही होता है। तो दोस्तों, ये मैजिकल हेयर पैक बनके रेडी है। तो हमें इसे लगाना कैसे है, अगर आपके पास रुई है, कॉटन पैड है, उसी की मदद से आप अपनी जो हेयर की जड़ें हैं, जो स्कैल्प है, वहाँ पे अच्छी तरीके से मसाज करते हुए इसे लगाइए। और जब आप अपने स्कैल्प में लगाने के बाद आप अपने हेयर एंड में, हेयर लेंथ में, आपकी पूरे बालों में इसे लगा लीजिए। एक घंटे तक अपने बालों में छोड़ लीजिए और एक घंटे बाद आप अपने हेयर को वॉश कर लीजिए अपने नॉर्मल शैम्पू से। हफ्ते में दो से तीन बार करके देखिए दोस्तों, रिजल्ट बहुत ही बढ़िया है।